कोरोना से जंग में लगने वाले सामान और उपकरणों को जीएसटी से मुक्त करने की कई राज्यों की मांग अधूरी रह गई है। शनिवार को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में हुई जीएसटी काउंसिल की बैठक में इनमें से कई चीजों पर जीएसटी रेट को घटाया गया है, लेकिन इन्हें मुक्त नहीं किया गया है। इस पर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने तीखी प्रतिक्रिया की है। सिसोदिया ने ट्वीट कर कहा, मास्क, सैनिटाइजर, ऑक्सीमीटर, थर्मामीटर आदि आज हर परिवार की जरूरत है। अब ये महीने के बजट का हिस्सा भी बन गए हैं। सरकार को इनके जरिए टैक्स कमाने के लालच में नहीं पड़ना चाहिए। दिल्ली के डिप्टी सीएम ने कहा कि शनिवार को हुई जीएसटी बैठक में केंद्र और भाजपा के वित्त मंत्रियों ने इन्हें टैक्स फ्री करने का प्रस्ताव नहीं माना। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जीएसटी काउंसिल की चौवालीसवीं बैठक की अध्यक्षता की। जीएसटी परिषद ने हैंड सैनिटाइजर और टेंपरेचर चेक इक्विपमेंट पर टैक्स की दर अठारह प्रतिशत से घटाकर पाँच फीसदी कर दी है। वहीं मेडिकल ग्रेड ऑक्सीजन, बीआईपीएपी मशीनों, oxygen concentrator, ventilator plus oximeter पर रेट बारह फीसदी से कम करके पाँच फीसदी किया है। काउंसिल ने कोरोना की दवा रेमडेसिविर पर जीएसटी बारह फीसदी से घटाकर पाँच फीसदी करने के प्रस्ताव को मंजूर कर लिया है। कोरोना वैक्सीन पर जीएसटी में कोई बदलाव नहीं हुआ है। महाराष्ट्र और दिल्ली सहित कई राज्य कोरोना से जंग में लगने वाले सामान और उपकरणों को जीएसटी से मुक्त करने की मांग करते रहे हैं।